हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि कैसे हम HTML का फॉर्म डिज़ाइन करेंगे, कैसे हम HTML form submit करेंगे, कैसे हम उसको हैंडल करेंगे PHP के साथ, कैसे हम HTML form की वैल्यू database में इंसर्ट कराएँगे, कैसे उनको display कराएँगे और इसके साथ ही हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी हैंडल करेंगे जो कि सिक्योरिटी से रिलेटेड हैं, क्योंकि user form input data means user कुछ भी इंसर्ट कर सकता है। हम गेस नहीं कर सकते कि यूज़र क्या कंटेंट इनपुट करेगा, क्योंकि यूज़र इनपुट डेटा से ही XSS अटैक भी हो सकता है और अगर हम इन सिक्योरिटी पॉइंट्स को इग्नोर करेंगे तो हमारा एप्लीकेशन ब्रेक हो सकता है। जब हमारा हम अपना एप्लीकेशन यूज़र्स के लिए लाइव करेंगे तो हो सकता है कि उसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप के यूज़र्स होते हैं, क्या इनपुट करेंगे, क्या क्या इनपुट डेटा देंगे, तो हमें इन पॉइंट्स को स्पेशली ध्यान में रखना है। तो हम इस ट्यूटोरियल में सारी चीज़ें हैंडल करेंगे, फंक्शनैलिटी भी हैंडल करेंगे और जो इनपुट फॉर्म या जो भी हमारा Form data होता है, HTML form data, उसके साथ क्या-क्या हम सिक्योरिटी मेजर देख सकते हैं उनको भी देखेंगे एक सिक्योर HTML form generate करने के लिए। दोस्तों, हम जब भी PHP, PHP start करते हैं लर्न करना, तो स्टार्टिंग में हम लोग सिंपली एक HTML form design करते हैं और वी कैन से हम लोग सिंपल एक हेलो PHP program बनाते हैं और उसको रन करते हैं। लेकिन जो मेन होता है कि हम कैसे एक HTML form design करें, कैसे वैल्यूज़ को सेव करें database के अंदर, कैसे उनको गेट करें, तो ये एक चैलेंज होता है हमारे लिए। लेकिन यहाँ पर हम आपको ये सारा डिटेल्स आपको देंगे, कैसे इसको स्टार्ट से करेंगे एंड तक। तो लेट्स स्टार्ट, तो हम अब स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम आपको दिखाएंगे कि यहाँ पे हमने एक छोटा सा एप्लीकेशन बना रखा है, प्रोजेक्ट स्ट्रक्चर बना रखा है, Form Submit PHP। इसमें हमने तीन फाइल क्रिएट करी हैं, एक कॉन्फ़िग डॉट PHP है, एक form dot PHP, detail dot PHP है। तो पहले हम आपको फाइल्स के बारे में बता देते हैं, तीनों फाइल्स के बारे में। कॉन्फ़िग में हम database कनेक्शन हैंडल करेंगे, फॉर्म डॉट PHP में हम फॉर्म डिज़ाइन करेंगे और PHP code implement करेंगे कि कैसे हम वैल्यूज़ को फॉर्म सबमिशन हैंडल करेंगे, कैसे उसको सेव कराएंगे database के अंदर। और एक फाइल हमारी डिटेल डॉट PHP, इस पर हम जो भी हम record details database MySQL database के अंदर इंसर्ट करेंगे उसको हम display कराएंगे। तो all these things we will handle and also as I have already told you कि हम कुछ आपको सिक्योरिटी मेजर, सिक्योरिटी पॉइंट्स बताएंगे जिनको हमें अवॉइड नहीं करना है जब भी हम Form data सेव या इंसर्ट इम्प्लीमेंट करेंगे। तो सबसे पहले हम अपना HTML form design करेंगे। यहाँ पे हमने ये form HTML form design किया हुआ है, इसमें हमने मेथड पोस्ट लिया हुआ है और एक्शन ब्लैंक, क्योंकि हम ब्लैंक इसलिए किया हुआ कि हम Form Submit करेंगे तो वैल्यूज़ हम सेम पेज पे ही गेट कर रहे हैं PHP के थ्रू और वहीं पे डिटेल्स को इंसर्ट कर रहे हैं। इसके अलावा हम यहाँ पे हमने दो इनपुट टाइप ले रखे हैं, एक टेक्स्ट एरिया भी लगा, तो यहाँ पे थ्री इनपुट टाइप हो गए, तीन इनपुट टाइप हो गए हैं। तो पहला नेम है, यहाँ पे हम नेम इंसर्ट कराएंगे, ईमेल कराएंगे और अबाउट मीन्स कुछ डिटेल्स, कुछ भी मैसेज हम इंसर्ट कराएंगे। और यहाँ पे हम हमारा बटन है सबमिट टाइप का, सेव बटन, इसमें नेम मैंने ले रखा है सेव और उसकी वैल्यू भी मैंने सेव करा रखी है। यहाँ पे हमारा कंप्लीट फॉर्म आ रहा है, ये देखिए हमें form dot P H P जब हम लोड कर रहे हैं तो यहाँ पे हमारा पेज आ रहा है, यहाँ पे एक एरर आ रहा है, तो हम देखेंगे कि 27 लाइन पे एरर क्यों आ रही है। तो यहाँ पे ये अभी मिसिंग है सेमी कॉलन, तो अब देखिए हमारा ये प्रोग्राम रन हो रहा है। तो ये यहाँ पे हमारा HTML form design हो गया, इसमें हम नेम इंसर्ट करेंगे, ईमेल करेंगे और कुछ मैसेज अबाउट देंगे। तो अब हमारा फॉर्म रेडी है, अब हमें इसको MySQL database की टेबल में करना है। तो नाउ अब हम देखेंगे हम, हम टेबल कैसे डिज़ाइन करेंगे। तो यहाँ पे हमने एक यूजर टेबल डिज़ाइन की हुई है, उसका स्ट्रक्चर यहाँ पे ये है कि आईडी मैंने प्राइमरी की ले रखा है यहाँ पे और उसको ऑटो इंक्रीमेंट भी करा दिया है, नेम फील्ड ले रखा है, ईमेल ले रखा है और अबाउट ले रखा है। तो ये चार फील्ड हैं, तीन फील्ड हम यहाँ अपने फॉर्म से इनपुट करेंगे। अब हमारा यहाँ पे ये हमारा HTML MySQL database table हो गया। अब हम हमारा फॉर्म भी रेडी है। जब हम फॉर्म के अंदर वैल्यू इंसर्ट कराएंगे, इनपुट करेंगे, तो जब हम Form Submit करेंगे तो ये वैल्यू हमारे database के अंदर सेव होनी चाहिए। अब हमें ये वैल्यू database के अंदर सेव कराना है, तो हम उससे पहले हमें कनेक्शन की ज़रूरत होगी, क्योंकि कोई भी वैल्यू होती है, कोई भी डेटा अगर हम MySQL database का इंसर्ट कराएंगे, गेट करेंगे, डिलीट, कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे MySQL database tables के ऊपर, तो हमें database का कनेक्शन बनाना होगा। तो यहाँ पे हम कनेक्शन बनाए, यहाँ पे MySQL I class हमारा ऑलरेडी है इसमें PHP के अंदर, वहाँ पे हम database का local host, database user, password blank है यहाँ पे, और जो भी जो database हमारा है उसका नाम हम यहाँ पे पास कराएं। ये हमारा PHP Z D M O database है, तो हमने यहाँ पे database की डिटेल पास करी है और ये हमें कनेक्शन रिटर्न कर रहा है। अगर कनेक्शन में कोई भी एरर आएगी तो यहाँ पे रिटर्न करके डाई हो जाएगा, अदरवाइज ये कॉन वेरिएबल में हमारा कनेक्शन रिटर्न कर देगा। तो ये जो कनेक्शन की फाइल हमारी config dot P H P हो गई। जहाँ पर भी हमें कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म करना होगा database के ऊपर, टेबल्स के ऊपर, तो हमें ये कनेक्शन उस स्क्रिप्ट में इंक्लूड करना पड़ेगा। उसके बाद हम जो भी इंसर्ट, सेलेक्ट, अपडेट, डिलीट जो भी ऑपरेशन होगा वो परफॉर्म करेंगे। तो यहाँ पे अब हम अपने form dot P H P में जाते हैं। जब ये हमारा Form Submit होगा, जो कि हमने अभी फॉर्म ये डिज़ाइन किया हुआ है, तो क्योंकि हम सेम पेज पे ही ये सबमिट कर रहे हैं तो यहाँ पे और हमने सबमिट टाइप सेव ले रखा है तो ये हमारा यहाँ पे हम चेक कर रहे हैं। इस सेट फ़ंक्शन के थ्रू हम पोस्ट सेव डेटा को को हम सेव कर, चेक करें कि फॉर्म सबमिटेड है या नहीं। उससे पहले हमने यहाँ पे कॉन्फ़िग डॉट PHP भी इंक्लूड करा रखी है, क्योंकि यहाँ पे हम वैल्यूज़ को इंसर्ट करेंगे database के अंदर तो हमें यहाँ पे कनेक्शन ज़रूरी है। तो सबसे पहले हमने config dot P H P include कराई है कनेक्शन के लिए, उसके बाद हम फॉर्म सबमिशन चेक कर रहे हैं। उसके बाद हम चेक कर रहे हैं कि वो जो फॉर्म आ रहा है उसमें जो भी नेम, ईमेल, अबाउट फील्ड है, इनपुट फील्ड है, नेम, ये तीनों फील्ड है ना, उनकी वैल्यूज आ रही हैं, ब्लैंक तो नहीं है। तो क्योंकि हम तीनों वैल्यू यहाँ पे सेव करना चाह रहे हैं, इसलिए हमने तीनों वैल्यू, अगर ये तीनों वैल्यू आ रही हैं तो हम यहाँ पे एक प्रिपेयर स्टेटमेंट बना रहे हैं अपने कनेक्शन से, डॉक्टर डॉलर कॉन से, और यहाँ पे हम इंसर्ट स्टेटमेंट क्रिएट करें, इंसर्ट यूजर, तीनों फील्ड भेज रहे हैं, नेम, ईमेल, अबाउट और प्लेस होल्डर यहाँ पे भेज रहे हैं, क्योंकि हम वैल्यूज़ को बाइंड करा रहे हैं, क्योंकि तीनों वैल्यूज़ स्ट्रिंग टाइप हैं तो यहाँ पे हम तीनों के लिए एस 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 ले रहे हैं। अगर यहाँ पे इंटीजर होता तो हम यहाँ पे आई लेते। तो यहाँ पे जो भी इनपुट वैल्यू हम भेज रहे हैं वो स्ट्रिंग टाइप की है, इसलिए यहाँ पे हम एस एस भेज रहे हैं और तीनों वैल्यूज़ को भेज रहे हैं। और उसके बाद यहाँ पे हम स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करा रहे हैं और मैसेज दिखा रहे हैं। तो ये हमारी यहाँ पे हम फॉर्म को सबमिट कर रहे हैं, उसको फॉर्म वैल्यूज़ को इंसर्ट करा रहे हैं database में। तो अब ना अब हम देखेंगे कि ये वैल्यू हमारी फंक्शनलिटी कैसे चल रही है। तो ये हमारा Form Submit हो गया और हमने यहाँ पे वैल्यू डाली है, टेस्ट वन करके डाल रहे हैं। यहाँ भी हम टेस्ट डालेंगे, टेस्ट वन टेस्ट वन है, टेस्ट डॉट कॉम समथिंग, और मैसेज हम देंगे दिस इज़ टेस्ट. और जैसे हम ये Form Submit किया तो ये मैसेज हमारा आ गया इंसर्ट सक्सेसफुली। सो अब हम देखेंगे database के अंदर कि ये वैल्यूज़ कैसे इंसर्ट हुई। ये देखिए टेस्ट वन और ये हमारी वैल्यूज़ यहाँ पे इंसर्ट हो गई। अब हमारी जब वैल्यूज़ database के अंदर इंसर्ट हो गई तब अब हमें गेट भी करना होगा। तो अब हमने यहाँ पे एक फाइल क्रिएट करा रही detail dot P H P, जिसमें हम जो हमारी वैल्यू सेव हुई हैं उनको दिखाएंगे। तो यहाँ पे हम सबसे पहले तो config dot P H P को इंक्लूड कराएंगे, क्योंकि हमें यहाँ पे सिलेक्ट क्वेरी एग्जीक्यूट कराना है, डेटा गेट करना है database टेबल से। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने कनेक्शन की फाइल इंक्लूड कराई, उसके बाद हमने सिलेक्ट क्वेरी क्रिएट की है ऑल डेटा गेट करने के, select ID, name, email, about, from users. उसके बाद इसको हमने पास करा दिया अपने प्रिपेयर स्टेटमेंट में और विद कनेक्शन जो कि हमें config dot P H P से ऑलरेडी मिल ही रहा है। उसके बाद हमने उसको एग्जीक्यूट करा दिया। उसके बाद हम all result get result function के थ्रू ऑल रिजल्ट गेट कर रहे हैं और उसके बाद फेच और उसके बाद हम उस रिजल्ट से फेच एसोसिएटिव एरे फेच कर रहे हैं और लूप थ्रू कर रहे हैं और वैल्यू को दिखा रहे हैं। अब हम देखेंगे ये वैल्यू कैसे display हो रही है। देखिए यहाँ पे ये हमारी इंसर्टेड वैल्यूज़ display यहाँ पे हो रही हैं। हम इसके बाद एक और बी आर ऐड कर सकते हैं वैल्यूज़ को और सेपरेट करने के लिए।
तो ये हमारी यहाँ पे यहाँ पे हम वैल्यूज़ को गेट कर रहे हैं database के अंदर से। सो, अब हमने यहाँ पे फंक्शनलिटी हैंडल कर ली है। यहाँ पे हमने HTML form design किया, कनेक्शन इस्टेब्लिश किया database से, उसके बाद हमने फॉर्म सबमिशन हैंडल किया यहाँ पे, और फॉर्म वैल्यूज़ को database के अंदर इंसर्ट किया। उसके बाद हमने यहाँ पे detail dot P H P के अंदर इंसर्टेड वैल्यूज़ को MySQL database table से गेट किया और display कराई कराया। तो ये तो हमारी हो गई फंक्शनलिटी कि कैसे हम फॉर्म डिज़ाइन करेंगे, कैसे Form Submission हैंडल करेंगे PHP के थ्रू, और वैल्यूज़ को इनपुट फॉर्म इनपुट वैल्यू को इंसर्ट कराएंगे और कैसे हम database वैल्यूज़ को display कराएंगे। अब हम देखेंगे कि ये हमारी फंक्शनलिटी इम्प्लीमेंट तो हो गई लेकिन ये सिक्योर नहीं है। जैसे सपोज कर लो यूज़र को हमने ये फॉर्म दे दिया, यूज़र ने क्या किया, सपोज करो टेस्ट टू उसने इंफॉर्मेशन डाली, टेस्ट टू एट कुछ भी इंफॉर्मेशन उसने इनपुट करी और उसने मैसेज में यहाँ पे एक स्टाइल पास करा दिया, लाइक बॉडी को उसने display नन करा दिया, बॉडी display नन और सेव, वैल्यू सेव हो गई। देखिए अब database में वैल्यू सेव हो गई। हुआ क्या, जो भी जो भी यूजर ने स्टाइल जो भी टैग दिया उसके अंदर जो भी पास कराया एज it is pass हो गया। जैसे हमने ये फॉर्म display कराया इसमें कुछ भी display बंद हो गया। रीज़न क्या है, आप जब बॉडी पे देखोगे तो ये display नन आ गया। ये इसलिए आ गया क्योंकि यहाँ पे जो भी हमने स्टाइल टैग पास कराया था, जो कि हमने database में इंसर्ट कराया, वो एज it is insert हो गया और जब पेज पे हम उसको display करा रहे हैं वो एग्जीक्यूट हो जा रहा है और वो बॉडी को display नन कर दे रहा है। इसी तरह यूजर कुछ भी जैसे जावास्क्रिप्ट कोड भी डाल सकता है, कुछ भी कर सकता है और आपके एप्लीकेशन को ब्रेक कर सकता है। तो ये जो है छोटी-छोटी चीज़ें हैं, कॉमन मिस्टेक्स हैं, ये जब एप्लीकेशन लाइव हो जाता है तो ये डेंजरस हो जाती हैं, काफ़ी बड़ी हो जाती हैं, तो इनको हमें ध्यान में रखना है। अगर सपोज आप चाहते हैं कि आप कोई भी HTML टैग्स आप इंसर्ट ही कर नहीं करना चाह रहे हैं, तो उसके लिए PHP के पास फंक्शंस हैं। तो आप अगर टैग्स ही नहीं रखना चाह रहे हैं तो आप कर सकते हैं कि आप HTML का फंक्शन एक होता है strip tags, strip underscore tags, आप इसको यूज कर सकते हैं। ये आपके इनपुट वेरिएबल में कोई भी HTML होगा उसको ये हटा देगा। जैसे यहाँ पे हम पास करा रहे हैं, इन इनपुट टैग्स पास करा रहे हैं, तो यहाँ पे हमने स्ट्रिप टैग यूज किया हुआ है और इस अबाउट इनपुट की वैल्यू को हम स्ट्रिप टैग के थ्रू पास करा। ये क्या करेगा, ये कोई भी टैग होगा यूजर इनपुट टैग, उसको ये रिमूव कर देगा। अब हम देखेंगे इसको कैसे ये वर्क करता है। अभी हमारे पास हमने यूजर टेबल को एम्प्टी सेट कर दिया है। अब हम इसको जैसे ही करेंगे, देखिए हमने कोई भी यहाँ पे डिटेल डाली है। अगर हम सेम वही स्टाइल टैग इनपुट करते हैं और C S S display none कर देते हैं, क्योंकि हमने स्ट्रिप टैग्स फंक्शन यूज किया है। यहाँ पे स्ट्रिप टैग होगा क्या, ये यहाँ पे जब हम database में चेक करेंगे ये टैग्स को हटा दे रहा। देखिए यहाँ पे ओनली बॉडी display नन आ रहा है। और जब हम ये यहाँ पे रन कराएंगे तो ये हमारे बॉडी display नन display हो जाएगा। तो अगर हम टैग्स नहीं चाहते हैं, स्टोर करना नहीं चाह रहे हैं, तो हम इस फंक्शन को यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर सपोज हम चाहते हैं कि कोई भी कोई भी यूज़र आए और वो कोई भी टैग इनपुट करता है तो हम उसको I G T display करा दें, इंस्टेड ऑफ उसको एग्जीक्यूट कराने के हम आई जी टी को display करा दें। तो उसके लिए आप PHP का सबसे बेस्ट मेथड है जो कि XSS अटैक के लिए भी यूज होता है, काफ़ी यूजफुल फंक्शन है जो कि आपके most of security glitches fix कर देता है। फंक्शन नेम है HTML special cache, HTML special cache। ये फंक्शन क्या करता है कि ये स्पेशल कैरेक्टर्स को तो कन्वर्ट करता है, साथ में HTML tags को भी HTML entities में कन्वर्ट कर देता है। अब सवाल उठता है कि HTML entities क्या होता है। एक्चुअली HTML entities जो होता है वो जो भी टैग्स, स्पेशल कैरेक्टर या HTML tags होते हैं उनका इक्विवेलेंट कोड होता है, उस कोड में वो उसको कन्वर्ट कर देते हैं। देखिए यहाँ पे यहाँ पे हमने HTML special कर लिया। हम अभी स्ट्रिप टैग्स को कमेंट कर देते हैं और हम HTML special cache से वैल्यूज़ को सेव कराएंगे। तो सबसे पहले तो हम टेबल को एम्प्टी सेट कर देंगे, यूजर टेबल को एम्प्टी सेट कर देंगे। और अब हम सेम वही वैल्यू स्टाइल एक बार फिर से करेंगे क्योंकि हम देखते हैं कि इसके साथ कैसे ये बिहेव करता है। बॉडी display नन और हम यहाँ पे अपना स्टाइल को ये क्लोज कर देंगे। वैल्यू सेव हो गई database के अंदर। अब हम देखेंगे इसको। देखिए इसने क्या किया हुआ है, जो भी टैग थे उनको HTML entities में कन्वर्ट कर दिया और उनको रिमूव नहीं किया है। जैसे हमने अब अभी जब पहले स्ट्रिप टैग्स यूज किया था इसमें उसने उसको रिमूव कर दिया, लेकिन यहाँ पे रिमूव नहीं करके उसको HTML entities में उसको कन्वर्ट कर दिया है। जब हम इसको display कराएंगे तो ये एज it is उसको स्ट्रिंग को display कर देगा, लाइक स्टाइल बॉडी। तो होगा क्या, अगर कोई यूजर कुछ भी इनपुट कर देता है वो एज it is display हो जाएगा instead of breaking application, breaking that page. तो ये उस पेज को ब्रेक नहीं करेगा, इंस्टेड वो उसको एज it is दिखा देगा, क्योंकि एज it is दिखाने में कोई एज स्ट्रिंग दिखाने में कोई रिस्क नहीं है। तो HTML special cache जो होता है ना, ये सबसे यूजफुल फंक्शन है। आप इसको ऑलवेज अपने एप्लीकेशन में यूज कर सकते हैं जब भी आप फॉर्म इनपुट डेटा सेव कर रहे हो। इसके अलावा एक और फंक्शन होता है, आप चाहते हैं कि सिर्फ आप इस स्पेसिफिक HTML जो भी वैलिड HTML tag है उन्हीं को कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो एक होता है फंक्शन HTML entities. ये क्या होता है ना, ये टैग्स को, एंटिटीज को, ये फंक्शन भी same just like HTML special case की तरह ये भी बिहेव करता है। ये क्या, वो HTML special case क्या करता है, स्पेशल कैरेक्टर टैग सबको HTML entities में कन्वर्ट कर देता है, लेकिन जो HTML entity है ये टैग्स को ही कन्वर्ट करता है। तो यहाँ पे हम इसको भी चेक करके देखेंगे। तो यहाँ पे हम फंक्शन को भी, HTML entities को भी देखेंगे। यहाँ पे हमने सेव करा दिया है, HTML special case को कमेंट भी कर दिया है। अब हम इसको यहाँ पे फिर से, तो यहाँ पे हमने टेस्ट थ्री थ्री करके ये इंफॉर्मेशन डाली हुई है। अब हम एक बार फिर से स्टाइल टैग को ही यहाँ पे करेंगे, बॉडी और display नन, और हम क्लोज करेंगे अपने स्टाइल टैग को। सेव कराया। अब हम चेक करेंगे database में कैसा। देखिए सेम जैसे ये फर्स्ट रिकॉर्ड हमारा था, ये HTML special cache से हुआ था। HTML entities भी फंक्शन जो है वो भी सेम वे में ही बिहेव कर रहा है। तो हम दोनों में से कोई भी यूज कर सकते हैं, लेकिन ये HTML special cache जो है वो ज़्यादा यूजफुल है। अब आप देखेंगे जब आप इसको display कराओगे तो इसकी ये भी एज it is he display कर रहा है। तो यहाँ पे हमने देखा strip tag, HTML special का है और HTML so the best function is special HTML special का है, क्योंकि ये आपको काफ़ी, ये काफ़ी हेल्पफुल फंक्शन है, यूजफुल फंक्शन है, एक्सेस अटैक को भी प्रिवेंट करता है। तो आप इस फंक्शन को स्पेशली अपने एप्लीकेशंस में ज़रूर यूज़ करें जब भी आप यूज़र इनपुट डेटा इंसर्ट कर रहे हों database के अंदर। तो दोस्तों, आपने देखा कि इस ट्यूटोरियल में हमने आपको बताया कि कैसे हम HTML form design करेंगे, कैसे हम HTML form submission handle करेंगे और कैसे हम वैल्यूज़ को database में इंसर्ट करेंगे, कैसे हम कनेक्शन बनाएंगे MySQL database से, और उसके अलावा कैसे हम वैल्यूज़ को display कराएंगे, MySQL values को, जो भी MySQL database में वैल्यूज़ सेव हुई हैं वो कैसे हमको दिखाएंगे। इसके अलावा हमने कुछ फंक्शंस भी डिस्कस करे, जैसे like strip tags, HTML special chars, HTML, क्योंकि यूजर इनपुट डेटा को हमें फिल्टर करना होता है, उनको HTML entities में कन्वर्ट करना होता है before storing to MySQL database, otherwise security holes रह जाते हैं और security attacks हो सकते हैं like XSS attack and other. So be careful, हमेशा ध्यान में रखिएगा जब भी आप यूज़र इनपुट डेटा सेव कर रहे हो तो इन चीज़ों का हमेशा ध्यान रखिएगा, स्पेशली XSS attacks, क्योंकि यूज़र कुछ भी इनपुट कर सकता है और आप अगर कुछ भी database के अंदर सेव करते चले जाओगे तो आपके लिए, आपके एप्लीकेशन के लिए वो डेंजरस हो सकता है। तो दोस्तों, आपने देखा इस वीडियो में हमने काफ़ी चीज़ें, काफ़ी यूजफुल चीज़ें कवर की हैं कि Form डिज़ाइन और form data save with PHP and MySQL। और होप, I hope कि आपने ये वीडियो एंजॉय किया होगा, काफ़ी यूजफुल है। आप इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। Thanks.